नमस्कार, आप देख रहे हैं JLK MEDIA news, मैं सचिन चिब। तो जैसे कि आप सारे जानते ही हैं, जो अमरनाथ यात्रा है वो हमारे jammuandkashmir में आरंभ हो गई है। दूर दराज से जो श्रद्धालु है वो अमरनाथ यात्रा के लिए jammu में आ रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो श्रद्धालु जो दूर दराज से आ रहे हैं अमरनाथ यात्रा के लिए, क्या उनको डिस्ट्रिक्ट jammu एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो गाइडलाइंस और जो रूल है क्या उनका पालन कर रहे हैं या उनको रूल्स के बारे में पता है, जिससे उनकी जो अमरनाथ यात्रा है वो सेफ हो जाएगी, सिक्योर हो जाएगी और काफी ईजिली हो जाएगी। तो आज हमारा लाइव आने का मकसद यही है, जो डिस्ट्रिक्ट jammu एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो रूल्स बनाए गए हैं, गाइडलाइंस बनाई गई हैं श्री अमरनाथ यात्रा के लिए, तो वो श्रद्धालुओं के तक पहुंचाना कि रूल्स क्या हैं और गाइडलाइंस क्या है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें उन श्रद्धालुओं की, उन पिलग्रिम्स की जिन्होंने अपने अपने ही स्टेट से रजिस्ट्रेशन कराई है ऑनलाइन, तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूंगा, जब आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो उसके बाद आपको एक टोकन लेना पड़ता है जो कि आपको jammu से ही मिलेगा। तो मैं ये भी बताना चाहूंगा कि आपको जो टोकन है वो मिलेगा कहां से। आपको जो टोकन है वो सरस्वती धाम, सरस्वती धाम नियर रेलवे स्टेशन jammu, जो jammu का रेलवे स्टेशन है उसी के पास सरस्वती धाम है, वहां से आपको टोकन मिलेगा। जब आप टोकन ले लेते हैं, रजिस्ट्रेशन के बाद जब आप टोकन ले लेते हैं, उसके बाद आपका एक मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट होगा। बेसिकली तो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट आपके सेंटर्स में ही होगा जहां से आपको टोकन कलेक्ट करना है। इन केस अगर आपको वहां से मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट नहीं होता है तो आपको किन किन अस्पताल में जाके ये करवाना पड़ेगा, ये मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा। तो तीन हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जहां पे आपका मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट होगा। जो फर्स्ट हॉस्पिटल है वो है गवर्नमेंट हॉस्पिटल gandhinagar jammu, दूसरे अस्पताल का नाम है गवर्नमेंट हॉस्पिटल सरवाल jammu और तीसरे हॉस्पिटल का नाम है राजीव गांधी हॉस्पिटल कंजवानी jammu. ये कुछ तीन हॉस्पिटल्स हैं जो कि डिस्ट्रिक्ट jammu एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से सामने आए गए हैं जहां पे आप अपना मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट करवा सकते हैं। फिर टोकन लेने के बाद, आपके रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको क्या करना है कि जो टोकन कलेक्ट करने के बाद आपको एक चार्ज देना पड़ेगा जो कि टिकट चार्ज होता है, जो कि परमिट होता है आपका आगे यात्रा को प्रोसीड करने का। और वो परमिट के जो चार्जेस हैं वो हैं दो सौ बीस रुपए। मैं फिर से बताना चाहूंगा, दो सौ बीस रुपए। तो उसके बाद आप जब पूरा रजिस्टर्ड हो जाएंगे, टोकन भी आपको मिल जाएगा। ये मैं बात कर रहा हूं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाले ग्राहक, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाले पिलग्रिम्स के लिए, यात्री के लिए जो कि ऑनलाइन रजिस्टर करवा चुके हैं अपने अपने डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से और डिफरेंट स्टेट से। उसके बाद आपको जब टोकन भी मिल जाएगा, आपका एग्जामिनेशन, मेडिकल एग्जामिनेशन भी हो जाएगा और आप एक सम ऑफ रुपीज टू ट्वेंटी रुपीज आप पे भी कर दोगे एज अ चार्ज, जो कि आपको परमिट मिलता है। उसके बाद आपको R F I D tag मिलेगा जहां पे आपको सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी, डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन भी दिया जाएगा और किस दिन आपने यात्रा के लिए प्रस्थान करना वो भी आपको उसी दिन बताया जाएगा। ये एक और बात मैं बहुत इंपॉर्टेंट है ये बताना चाहूंगा, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वालों को तो ये पता ही होगा कि आधार कार्ड बहुत ही ज्यादा मैंडेटरी है रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए। सेम चीज फॉलो होती है ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए भी कि आधार कार्ड मैंडेटरी है, आपको अपना आधार कार्ड अपने पास रखना है अगर आप अमरनाथ यात्रा की रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं।
ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग कि आप एंटर कैसे करेंगे, आपको परमिट कैसे मिलेगा। तो ये कुछ फॉलोइंग स्टेप्स हैं जो कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन jammu की तरफ से गाइडलाइंस सामने आई है, जहां पे आप ये सारी गाइडलाइंस को फॉलो करो, जिससे आपकी यात्रा इजीली हो जाएगी और आपको इतने चक्करों में नहीं फंसना पड़ेगा। अब दूसरी बात मैं अपने यात्रियों को ये बताना चाहूंगा कि रजिस्ट्रेशन के बाद उसके बाद आपकी यात्रा शुरुआत कहां से होगी। तो ये बताना चाहूंगा जो यात्रा का टाइम है वो होगा यात्री निवास, जो कि भगवती नगर है यात्री निवास, वहां से आपकी यात्रा आरंभ होगी और उसकी जो टाइमिंग है वो मैं बताना चाहूंगा सुबह दस बजे से लेकर छह बजे तक। ये बहुत ही बड़ा अपडेट है सामने आया। और एक और चीज बताना चाहूंगा, जो यात्री अपनी पर्सनल व्हीकल से आए हैं, अगर वो कानवाई के साथ नहीं जाना चाहते, जो जेकेआरटीसी जो बसें हैं उनमें नहीं जाना चाहते, अगर आप अपनी पर्सनल व्हीकल में जाना चाहेंगे तो उसकी भी टाइमिंग्स मैं बताना चाहूंगा, सुबह दस बजे के बाद वो कॉन्वाई के साथ ही निकलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो बैच निकलता है वो एक साथ निकलता है। अगर आप गवर्नमेंट बसेस में जाना चाहो तब भी, अगर आप अपनी सेल्फ व्हीकल में जाना चाहो तब भी निकलेगा बैच एक साथ ही। तो आपने अगर फ्यूल करवाना, अपना फ्यूल फिल्ड करवाना है तो आप रात के दस बजे से पहले करवा सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट डे आपको सुबह सुबह अर्ली निकलना पड़ सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ऑनलाइन की। अगर हम बात करें ऑफलाइन रजिस्टर करवा रहे हो, अगर आप दूर दराज से आ रहे हो, अलग स्टेट से आ रहे हो और jammu में ही रजिस्टर करवाना चाहते हो, तो कुछ प्लेसेस ऐसे हैं जहां पे आप रजिस्टर करवा सकते हो। सबसे पहले तो मैंने आपको बता ही दिया है कि रजिस्ट्रेशन आप सरस्वती धाम नियर रेलवे स्टेशन भी करवा सकते हो और भी कई अन्य जगह है। इवन दो कि यहाँ पे आपके रहने की सुविधाएं भी यहाँ पे काफी दी गई है, एकोमोडेशन ऑफ पिलग्रिम भी यहाँ पे है, आपको खाना पीना भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा, रहना भी प्रोवाइड किया जाएगा और कई ऐसे अन्य यहाँ पे जगहें हैं जहाँ पे आपके रहने का प्रबंध किया गया है। सबसे पहले अगर मैं बताना चाहूंगा तो बेस कैंप है रहने की जगह, सरस्वती धाम है, वैष्णव धाम है, शिव मंदिर है, हनुमान मंदिर है, त्रिकुटा नगर यात्री निवास है, रघुनाथ टेम्पल है, ब्राह्मण साहब है, डोगरा सरदार साहब है, बड़े ऐसे अन्य एरियाज हैं जहां पे यात्रियों के लिए रहने का ठिकाना यहाँ पे रखा गया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन jammu की तरफ से। ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। और एक और चीज यहाँ पे बताना चाहूंगा, अगर आप बस से आते हैं jammu और आप यहाँ पे ट्रैवल करना चाहते हैं, अगर हम बात करूं एशिया होटल से यात्री निवास तक अगर आप जाते हैं बाय भगवती नगर, तो आपका जो फेयर है वो सेवेंटी थ्री रुपीज होगा। ये मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा, इन केस अगर आपको कोई ज़्यादा फेयर दे तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप बाहर से आए हैं और टोटल किलोमीटर जो आप ट्रैवल करोगे वो चार किलोमीटर होगा। ऐसे अगर आप S T B T to यात्री निवास भगवती नगर, आप अगर आप बस स्टैंड से लेकर यात्री निवास भगवती नगर जाते हैं तो आपका टोटल डिस्टेंस जो होगा वो टू पॉइंट फोर किलोमीटर है और आपको जो फेयर पे करना पड़ेगा वो फिफ्टी सिक्स रुपीज़ है। ये उन यात्रियों के लिए जो बाहर से आए हैं अमरनाथ यात्रा की, अमरनाथ यात्रा के लिए। और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन jammu ने ये बहुत इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस निकाली है, क्योंकि काफ़ी ऐसे श्रद्धालु हैं जिनको नहीं पता है कि रजिस्ट्रेशन कैसे करवाएं और यहाँ पे वो कई दिनों से फंस जाते हैं और उनको नहीं पता होता कि प्रॉपर वे क्या होता है रजिस्ट्रेशन करवाने का, फिर वो यहाँ आगे पीछे धक्के खाते हैं। तो ये आपको इंपॉर्टेंट एक कह सकते हैं, एक इंपॉर्टेंट मैसेज, एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन भी है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन jammu की तरफ से कि जो यात्री है, जो कि पिलग्रिम्स है, जो कि अमरनाथ यात्रा की, अमरनाथ यात्रा के लिए आए हैं यहाँ पे, तो उनके लिए ये गाइडलाइंस बनाई गई है, तो उनको ये गाइडलाइंस के बारे में नॉलेज हो। ऐसे और विजुअल्स के लिए बने रहे हमारे तक। तब तक के लिए signing off from now, cameraman Amandeep के साथ सचिन चिब, JLK MEDIA.